इसे पार तर्ड आज आपको पराड़ें तीसरी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी परास्टर दाख परास्टर दाख ओस्मोसिस ओस्मोसिस एक ये बालाजिकल फिलॉमिनन है इसके अजिसार कम सांदता वाले पुलियन में से बिलायक के अर्णों का अट पागम में जिल्दी में होकर उच्छे सांदता के बिलियन की ओप बोने बाला सुप्ता परिवर्ट के प्रॉभा परास्टर दाख अस्मोसिस एक ये रेया आपकर यह एक्स्पेरिमेंट यह ये नॉरेट पे किया था ये पनल में उनोंने पनलने अंदर की तरक रुब का शुगार समोशीं और इस पनलना उनोंने के वीकन》 लगा दिया वीकन के बड़िया नहोंने पानी तो पॉस्मोसिस होता है कम सांदिता से किसी भी बिलियर तरके बाक कम साधता से अधिक साधता की और अर्ध पार्गर में घुर्धी के द्वार। जब इनको सैफ्रेज लगते हैं, तो पानी की साधता क्म होती है, शुगर सोलू terrifying की तुल्ना में तो ये पानी के अरू जो है इस अट पार्मत में बिलनी से इस तरीचे से इस फ़राग के अंदर जाने लगते हैं और शुगर स्लीशन जो इतना वरा हुआता इसका बढ़ते हैं इतना हुज़ा इस प्रगरिया को कहते हैं ओस्मॉसिस ऐसमॉसिस इस स्पोंटेन्य स्पोर्ट इसका उधार है किष्मिश अब आध किष्मिश को पराज को फाना में बिल जाते हैं तो किष्मिश की तो संपेस हैं तो आस्मोसिस इसको कहते हैं परासरन किसे कहते हैं कम सांधता से अर्ध पादम में जिन्दी द्वादा उच्छ सांधता की ओग किसी भी बिलियन का प्रभा परासरन कहाता अब दूसरी पड़िभाशा है परासरन्ता इस परासरन की प्रतरिया को रोखने के लिए जो डाव बिलियन की तरफ से लगाया जाता है उसे हम कहते हैं परासरन्ता वैसे इस चिक्ति में दिखाए गया है यह को चांदा है परासरन्ता यह बहेगा अब इसमें इतना ही एडिवेट प्रेशन यदि हम इस सॉलूशन बढ़ाए तो यह कुड़ी देटो जित जाएगी इस दाजों कहते हैं परासरन्ता तो परासरन्ता था की परिवाशा है वैह है द्रफ इस चैटिक दाभ जो परासरन्ता परिविया को रोगने के लिए आश्छक और आश्छक तरफ बोंटप्य बताया परासरन्ता था बॉन्टॉफ के अनुसाद बरास्तनर दाविसंट पाई से इम्टॉट करते हैं पाई जो होता है वो सांधता के समानफादी होता है पाई उस दाइड़नी प्रोपोश्नल तू सी और सांधता और पाई तंगा के संब्दे सांधता पराबर होती है इक वटदा भी ही तो पाई इपल तू सुथा है पाई जिस इर्श्मुक्य को गॉल्सकन rhymes और पाई इस इपल तू परण्सकैन जो की बॉल ता नियाम vine revive ll यह वाई नियाम के इल बॉल नियाम पाई वी इसगॉल तो ऐन करो अजल्सक्त नियाम्स दूसरा लिया में आपका चार्ज करनिय, चार्ज करनिय का कहता है हमारा, चार्ज करनिय हमारा कहता है कि पाई जो आस्मोर्टिक प्रेशर होता है, वो टेम्प्रेचर के समानुपाती होता है, तो पाई इस चार्ज करनिय अंप्रेशर साथ, पाई इस दारेक्टिक अगर हम इन दोजों को मिला दें गॉल सो चार्स का नियम तो हमाली से सम्भी करना हाती है वह आती है पाइपी इपल टू एन आर्टी पाइपी इपल टू एन आर्टी तो पाइप परासादा वी आइतन एन विले पतां के दोरों की संधिया तो पाइपी इपलों की में पाइप को कहते है पाइप कमा वाई्यम मंदल में एटमोस्ट्रय में बी कर माच जो आई कर होता है इसमें उसको हम लेते हैं लिटर में लिटर में लेते हैं MN कोई काम लेगा A को तुम जाते हो A पराबर होता है मोलो की संथ्या और यह पराबर होता है W by A मिले पता सी ग्राम में मात्रा इवाइड़ बाई अडू हाद आर्पा बताव है gas constant, इसमें आर्पा बताव होगा है solution constant ही तर्फी भी कहा गया है इसको स्टीन भी कहा गया है पर आर्प दो होगा है gas constant, gas हिस्टाइब और इसका माँ होता है 0.0821 एक्मोस्फियरिक पर कल्विक पर मुल्ड इसमें हम आतामान देते है 0.0821 लेटर एटमोस्फेरिक पर कैल्विक पर मूर्ड यह आतामान तो इससे भी हम ओस्मोर्टिफ प्रेशर जो है यह भी हमारा एक अनुसंद्य गोर्धार में इससे भी हम वागी तो व्याद कर सकें हम बहार बराबर होता है 5D is equal to 10RT और 5D is equal to 10RT और 5D is equal to W by M, RT और 10 पराबर किसके होगा हम बाग? W, R, T divided by 5 इस सुथ से हम किसी भी बिले पराग का अनुभार जाता सकते हैं जहां गणू है गिले का अ ग्राम में, R का मत्रब है गैसे स्कांग, T का मत्रब है टेंपेचर इन गैले, पाई का मत्रब है आपका पराश्टर ताब 5D मिंदर में और B का मत्रब है आइसन बिटर में तो पाई B is equal to 10 is equal to WRT divided by 5 इसके next है आपका चोटी प्रोपर्टी है आपकी इसके बास, कल जो आपको पढ़ाएं है मांक में अब नवा, THANK YOU कर लाएं है